वाट्सब गाईज आज है सटाडे और सटाडे को दोस्तों महुल थोड़ा ठंड़ा रहता है लेकिन दोस्तों हमारे यहां ठंड़ा नहीं रहता क्यूंकर आज भी बहुत ही जवर्जास टेग नियूज लेकिया हो तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात क अचाते हैं तो दोस्तों उनके टर्मिन केंडिशन में जाके पढ़ सकते हैं बाकी दोस्तों आपकी मर्जी आपको लेना है या नहीं लेना है चलिए दोस्तों बात करते हैं आप पोल की तो पहने पूछा था आपसे कि आपके घर में स्मार्ट टीवी या एंड्रॉइड ट कोई टेंशन लेने की बात नहीं क्योंकि आगे देखते ही रही है दोस्तों टेक नियूज आपको पता चलेगा कि कौन सा जवर्ट्रियस टीवी दोस्तों आने वाले टैम में लाउंच होने वाला है तो पहली अपडेट जो हारी है दोस्तों बहुत ही तड़कता भड़कता है ऐसा बताया जारा है दोस्तों के वाटसप का जो प्राविसी लौ था जो 15 माई तक था अगर नहीं लेते तो दोस्तों एकाउन डिलीट हो जाता है लेकिन इनके एक जाने माने चिंग मिंग मिंग कोई है दोस्तों उन्होंने ये अनौन्स कर दिया है कि अब ये प्राविसी आपको पताईए दोस्तो तो आप थोड़ा सेफ रहिए, वैसे मैंने भी accept कर लिया था, आप क्या कर सकते हैं, इसलिए दोस्तो मैंने number change कर दिया है, मेरा number है, आगे बताइए, चलिए दोस्तो अगली update के तरह बढ़ते हैं, दोस्तो मेरा एक सवाल है कि आप में से कितने लोग wireless mouse का इस्तमाल करते हैं अगर करते हैं तो ये update आप लोगों के लिए जूप कमपनी ने दोस्तो जे ट्रिपल ओ के ये जो कमपनी है दोस्तो फिलिप कार्ट में या मेज़न में आपको मिल जागा इनों ने देना एक wireless mouse इन्वेंट किया है जिसमें दोस्तो 600 मिलियंप्यार की बैटरी है मतलब एक बार चार्च करेंगे और एक महीने तक ये चलेगा और इसकी जो प्राइज है 2499 रुपाय मतलब पचीस सो रुपाय दोस्तो तो इस प्राइज में मिल रहा है अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकत करने की जंजट खटता मैं दोस्तो तो ले सकते एक बार इन्वेश्ट करिया और यह लबबा चलेगा अब बात करते दोस्तों गूगल की तो गूगल फोटो में अगर आप बहुत सारा फोटो डालते हैं या फिर अपलोड करते हैं या श्टोर करके रखते तो एक जुन के बात 15 GB से ज्यादा आपको डेटा नहीं मिलेगा मतलब इस्टोर यहां पर नहीं मिलेगा 15 GB तक आप इस्टोर कर सकते उससे उपर अगर आप करेंगे तो आपको पैसे देना पड़ेगा दोस्तों तो आप समझिए 21 दिन में यहां पर पैसर डबल हो रहा है आपको क्या लग अबर आ रहे हैं एक रिपोर्ट निकल के आया दूस्तों सामने अगर आपके मोबाइल में है दोस्तों बहूत सारे मोबाइल में जब भी अफड़ेट आये तो इसको अपड़ेट कर लीजिये डेटा बचाने के छक्कर में आप अपना दोस्तों देटा खुद का नहीं बच और तो आप इसके लिए खूश है या नीन वैसे ये on-line होता है तो attention Central si मुझे यह समेघ में नहीं आ बाद करते हैं ग दोस्तों करें से पूस्टार है जो नया watch आने वाला है 13 मईको दोस्तों उसका टीजर पर चल गए वहां पर जा जा कि आप देखững दूसरा जो है दोस्तो Redmi Note 10S ये दोस्तो Amazon में इसका टीजर पेज चल गया तो वहां भी जाकि देख सकते हैं यो G95 का इसमें प्रोसेसर वगरा होगा और काफी जबर जस फोन होगा लेकिन कोई मतलब नहीं बनता इस फोन को दोस्तो लाँच करके आपको अगर कोई मतलब दिख बोला है तारव टार्जन नाम से दोस्तों इसे इंट्रten palace किया घ对ो बहुत ही जल्दी आएगा यह वही टी वी दो्सतों मृलिषया में दुसरा बहरें पी सीरीज मेरा प्लेज को रंगे दोस्तों बहुत जल्दी आईगा यह बात करते दोब का एक foldable phone फिर से launch होने वाला है J18S यह दोस्तो model number निकल के आया है यह दोस्तो नाम भी बोल सकते है और यह foldable phone होगा दोस्तो मतलब इस तरह का कुछ होने वाला है अल्रेडी एक हो चुका है यह भी होगा दोस्तों इंडिया में तो देखने को नहीं मिला है लेकिन इसमें खास बात यह होगी दोस्तों कि यह देतने भी Xiaomi मुझे समझ में नहीं आरा कि Xiaomi जो भी foldable phone लांच कर रहा है उसमें camera में अलग अलग technology ला रहा अब देद दोस्तों पहल दोस्तों Mi Pad 5 की तो यह दोस्तों जुलाई में लांच होने वाला इस तरही कुछ खबर आ रही है जल से जल्द हो जाए दोस्तों लेकिन इसमें ऐसा बताया जा रहा है हाई रिफ्रेश रेट के साथ दोस्तों इसका display होगा जो दोस्तों 240 Hz दिखाया जा रहा है दोस्तों कही कहीं देखने को मिल रहा है जब यह आगा तो आपको साड़ी डिटेल देंगा अब बात करते हैं दोस्तों Samsung Galaxy A52 5G यह दोस्तों इनका support पेज आ चुगा है बहुत ही जल्दी दोस्तों यह अंडिया में देखने को मिलेगा अब बात करते हैं दोस्तों Oppo की तो Oppo ने दोस्तो एनॉंस कर दिया है कि आप उनका कोई भी फोन लीजिए तीन साल तक का software अपडेट देगा Oppo इस तरह का वादा कर रहा है दोस्तों और इसकी शुरुआत Oppo Find X3 Pro से दोस्तों उन्होंने कर दिया है जो भी खरीदे हैं तो तीन साल तक का आपको अपडेट देखने को मिलेगा इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि आप नया फोन बाई करिये पुराना दोस्तों अगर सस्तेम भी मिले तो मत लीजे फोन तो आपको मिल जागा लेकिन वहां सेक्रियोटी इसू का दोस्तों खतरा रहेगा अब बात करते हैं दोस्तों टेक्नो केमान 17 केमान अच्छे द अधिक्नराय नो किया की तो नोकिया का जी टेन और जी taxi यह फोन यह दोस्तों टीके डीन शर्टिफिकरिकेशन में लिश्ट हो गया है इंडिया में पटा नहीं दोस्तों का और आगा वैसे हमें इंटरेश् updates नहीं है दोस्तों हम भी Nokia कर देते हैं तो आप भी दोस्तों 99 किया कर दी अब बात करते हैं दोस्तों आसους के आसेव सेंसर्फोन 8 यह फोनों इस का मीनी वर्जन का डिस्प्ले का इसन ओसे का इंफोर्मेशन बहुर आ prophe паль्छ बात करते हैं जो तो डिस्प्ले का डिस्प्ले को पर बात करते हैं ६धे Q2 इसका दोस्तों बॉक्स का कोई बैक का फोटो खिचके डाल दिया और इसकी प्राइस बाहर आगे यह दोस्तों 2499 रुपए में दोस्तों यह आएगा Q1 दोस्तों काफी जबर जासा आप पर पता ही है लो लेटेंसी मोड वगारा भी दिया गया है गेमिंग के लिए अब Q2 का इंतिजार है दोस्तों यह किस तरह का होगा और इसकी डिजाइन वगारा क्या होगी क्या टेक्ट्राइल डिजाइन पर आएगा आप हमें कमेंड में बता सकते है तो दोस्तों टेक नियूज होती है खतम हमीद वीडियो पसंद आया ज्यादा बड़ा नहीं था लेक